नमस्कार दोस्तो मैं हूँ और चाड़क और आप देख रहा है fundamental analysis तो दोस्तो आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत श्वागत है और आज मैं बात करने वाला हूँ कोल इंडिया लिमिटेट के बारे में तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि हम टेलिग्राम चैनल पे भी अबिलेबल हैं आप हमेवाँ पे फॉलो कर सकते हैं तो लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ तो दोस्तो जो कोल इंडिया है उसमें आज आप गिरावट देख सकते हो लगवग 2.74% की गिरावट है लगवग 5.70 रुपे डाउन है तो आज इस वीडियो में बात करूँगा कि क्या आपको इसमें निवेश करना चाहिए कि नहीं और अगर आप इसमें निवेश करें त उसके बाद इसमें जंप आता है बट ये मैनेज नहीं कर पाता है जंप और इसमें गरावट आती है और जो इसको क्लोजिंग मिलती है वो मिलती है 201.15 पे तो स्टॉक जो है वो बहुत ही अच्छा है आपने देखा होगा जब इसकी 2010 से लिस्टिंग हुई है इसने काफी अ बैंक में किसी FD करवाई होगी उससे ज़्यादा जो है वो ये स्टॉक डिविडेंट देता है तो ये तो हो गई बातें इसका ट्रेड देखना चाहूंगा उसके बाद बात आगे कॉंटिन्यू करेंगे तो दोस्तों मैंने से की बैपसाइट पे आ जो कहूं तो प्रिविएस क्लोज आप देख सकते हो 207.90 है उपनिंग होती है 208 पे हाई बनाता है 209.80 और लो बनाता है 200.50 का ट्रेड वोल्यूम के अगर मैं बात करूं 81,10,607 शेर्स जो है वो ट्रेड होते हैं उसके बाद अ percentage of deliverable quantity to traded quantity तो 50.55% की delivery जो है वो उठाई जाती है deliverable quantity की अगर मैं बात करूं 31,72,469 शेर्स जो है वो delivery पे उठाए जाते हैं तो दोस्तों delivery जो है वो बहुत ही बढ़िया है उसके बाद अगर मैं बात करूं 52 week low की तो 177.70 है उसके बाद अगर मैं बात करूं 52 week high की तो इसने बनाया था 6 June 2019 को 271.45 का तो दोस्तों भी current market price की अगर मैं बात करूं 202.20 पे चल रहा है तो अभी बात आती है कि आपको इसमें निवेश करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए आप इसका PE ratio देख सकते हो लगवग 12.84 है तो मैं बोलूंगा आपको definitely इसमें निवेश करना चाह जाता है यानि की लगवग 250 के ऊपर जाता है तो आपको अच्छी खासी rally मिल सकती है बट अगर आपका मैं बात करूं investment की बात तो अगर आपको ये 192.20 के आसपास मिले तो आपको तबी इसमें buying कर लेनी चाहिए तो अभी भी जो price है वो बुरा बिलकुल भी नहीं है अगर ये और गेता है तो आपके लिए अच्छा है और एक बात करूं जो लोग सोचते हैं कि हमें FD से जादा returns आ जाएं तो उनके लिए तो बहुत ही बड़ी है क्योंकि company जो है वो dividend बहुत ही मस देती है आपको अगर मैं बताऊं तो FD से भी जादा अभी कैसा dividend announce करती है वो हमे लगवक 7% के आसपास जो है वो jump देखा गया है हाला कि अभी पूरा data जो है वो नहीं आया है वो आने वाले time में आपको definitely पता चलेगा बट company जो है 2015 से वो company अच्छे returns नहीं दे रही है एक time पे 400 के आसपास मिलता था तो आज आप देख सकते हो वहां से 50% जो है वो correct हो चु पता मिल रहा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप उस पे buy कर लेजे अगर opportunity मिलती है तो definitely आप उसमें buy कर सकते हैं और अगर मैं बात करूँ आप इसमें अगर investment करना चाते हैं तो मेरे ख्याल में 190 से लेके 200 के बीच में जो price है वो आपके लिए best रहेगा और अगर आप इस price पे भी buy करना चाते हैं तो मैं आपको बोलूँगा कि आप कर सकते हैं बट अपना सारा पैसा मत लगाईएगा और strict stop loss को follow करिएगा और जो आप stop loss लगाओगे वो इसका 52 week low लगाओगे 52 week low आप 177 पे और ले सकते हैं यानि कि 177.70 का बनाया है तो आप 177 ले सकते हैं तो य आपके लिए बहुती better रहेगा और रिस्क जो है वो आपके लिए कम हो जाएगा अगर मैं बात करूँ इस price की तो ये भी ठीक है बट जो मैंने आपको price बताया है वो आपके लिए बिल्कुल best रहेगा तो ये बात जो है वो धियान में रख सकते हैं आप तो इसमें buying कर सकते हैं तो एक और बात मैं बोलूँगा अगर market गिरती है तो आपको गबराने की बिल्कुल भी जुरूरत नहीं है अभी budget आना है उसके बाद ही हमें पता चलेगा market कैसा react करता है